Welcome back student to the fourth lecture of set theory. यहाँ हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है invert intervals as subset of R, यानी रियल नंबर। यहाँ पे आर क्या है? रियल नंबर। तो इंटरवल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब इंटरवल्स क्या है? तो उसी तरह से जैसे आप नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करते थे अलग अलग नंबर को, इंटरवल्स भी कुछ इसी तरह का है। अब सिंपल में इंटरवल का समझिए, दो टाइम जो रहता है, जैसे मैं बोला कि दो बजे से तीन बजे के बीच में कितना इंटरवल है, टाइम इंटरवल बोलते हैं ना, टाइम इंटरवल। जैसे फिल्म में आता है एक इंटरवल, इंटरमिशन, तो वो क्या दिखाता है? एक रेंज को दिखाता है, मतलब कहाँ से कहाँ तक। जीरो से अगर तीन घंटे का फिल्म है तो जीरो से डेढ़ घंटे पे, यानी एक घंटे तीस मिनट बाद एक इंटरवल आता है, जो कि दिखाता है हमको कि दो हिस्से में बटा हुआ है। उसी तरह से यहाँ भी हम लोग इंटरवल के बारे में बात करेंगे, लेकिन वो रियल नंबर पे, ठीक है। अब इंटरवल को जाने से पहले आपको यहाँ पे एक शब्द भी दिख रहा होगा, सबसेट, और इसके बारे में मैंने अच्छे से कवर किया हुआ है सब कुछ पिछले लेक्चर में, तो आप उस लेक्चर को देख लें, तभी ये आए ही होंगे। यहाँ फोर्थ लेक्चर है तो वो देखे ही होंगे। तो यहाँ सबसेट जो है, सबसेट को फिर भी मैं एक बार रिवाइज कर दे रहा हूँ कि कोई सेट अगर ए है, ए में वन टू है, ठीक है, और कोई सेट बी है, इसमें वन टू थ्री है या वन टू ही है या वन टू थ्री है, तो ए को कहा जाता है सबसेट ऑफ बी और इसको ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, सबसेट ऑफ बी। और अगर ए और बी बराबर नहीं है तो इसको प्रॉपर सेट बोला जाता है, इसको ऐसे लिखते हैं, ठीक है। ए का सारा एलिमेंट अगर बी में हो, यानी A is a part of B, तो हम लोग इसको सबसेट बोलते हैं। अब देखिए इसी से हम लोग एक दो चीज़ समझते हैं। नेचुरल नंबर, मुझे उम्मीद है आप natural number, whole number, integer ये सब समझते हैं। आप जानते होंगे नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर सब किस में आ जाएगा? होल नंबर में, हाँ आ जाएगा। होल नंबर सब किसमें आएगा? इंटीजर में, हाँ इंटीजर में आएगा। इंटीजर में क्योंकि पॉजिटिव निगेटिव सब होता है और जीरो भी होता है। ये सारा इंटीजर किसमें आ जाएगा? रेशनल नंबर में, तो हाँ जो रेशनल इंटीजर जो है वो किसका सेट होगा? रेशनल नंबर का सबसेट होगा। उम्मीद है आप ये सब साइन जानते हैं रेशनल नंबर का क्यों होता है। उसी तरह से ये जो है क्या रेशनल नंबर, ये रेशनल नंबर किसका सेट हो जाएगा? रियल नंबर का, ठीक है। यानी रियल नंबर जो है, रियल नंबर किसमें आता है? रेशनल और इरेशनल दोनों, तो ये इसका पार्ट हुआ ना, रेशनल तो पार्ट हुआ रियल नंबर का, तो इसको हम ये लिख सकते हैं। एक और चीज़ लिख सकते हैं कि जो इरेशनल नंबर है वो भी है सबसेट ऑफ रियल नंबर, क्योंकि रियल नंबर बनता किससे? रेशनल और इरेशनल से। अच्छे से आप ये सब समझ चुके हैं। अब देखिए, अब हम लोग इसका हम लोग का बहुत यूज होने वाला और हम लोग मेन अभी तक जो पढ़े हैं, वैसे इससे आगे कॉम्प्लेक्स नंबर भी होता है, पर हम लोग अभी तक जो पढ़े हैं वो सबसे हाईएस्ट कलेक्शन क्या पढ़े हैं? रियल नंबर। रियल नंबर में रेशनल इरेशनल दोनों आता है, इससे आगे तो हम लोग पढ़े नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक का हम लोग का जर्नी हुआ, तो इसीलिए हम रियल नंबर का ही सबसेट के रूप में पढ़ेंगे कि रियल नंबर में कौन कौन है। जैसे मैं बोला कि वन और टू, ठीक, वन टू के बीच में कितना रियल नंबर है, तो आप बोलेंगे इनफाइनाइट रियल नंबर। रियल मतलब रेशनल नंबर इरेशनल नंबर दोनों। जैसे वन पॉइंट वन हुआ, वन पॉइंट सेवन फाइव हुआ, जैसे इलेवन पॉइंट टेन हुआ, ट्वेल्व पॉइंट टेन हुआ, इलेवन हंड्रेड, बट बहुत सारा हो सकता है ना, ठीक है। तो बहुत सारा, तो उसी को हम लोग दिखाते हैं बाय हेल्प ऑफ इंटरवल। जैसे नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करते थे नॉर्मल लैंग्वेज में, वही set theory में हम लोग उसको क्या बोलेंगे? इंटरवल, ठीक है। तो रियल लाइन, अब चूँकि हम रियल नंबर दिखाएंगे तो इसको रियल लाइन या रियल नंबर लाइन को बोलते हैं। तो हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम लोग रिप्रेजेंट करने वाले हैं, रिप्रेजेंटिंग इनफाइनाइट मतलब एक दो नहीं, इनफाइनाइट, जैसे इनफाइनाइट नंबर था, यहाँ हम लोग इनफाइनाइट इंटरवल्स को दिखाएंगे। इंटरवल सिंपली मीन्स दो अलग अलग चीज़ों के बीच का जो नंबर है, ठीक है, उसको दिखाएंगे। रिप्रेजेंटिंग इनफाइनाइट इंटरवल्स, ठीक है, ऑन रियल लाइन। यही चीज़ हमारा काम है। और इंटरवल का मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे, उतना बचपन है। अब देखिए इंटरवल जो है अलग अलग टाइप्स इसका भी किया हुआ है, ठीक है, अलग अलग। अब इंटरवल्स का टाइप किस पे है, तो एक है कि इंटरवल में दोनों, इंटरवल में दो होगा, एक शुरू होने वाला ये जहाँ से शुरू हो रहा है और एक लास्ट होने वाला जहाँ खत्म हो रहा है। एक और चीज़ आपको समझना है कि इंटरवल में जो ये वाला है, ये एक ऑर्डर मेंटेन करना है आपको कि पहला वाला जो है वो पहला वाला हमेशा छोटा होता है दूसरे से। यानी अगर मैं ए और बी ले लूँ, ये इंटरवल के बारे में बात करेंगे, ए और बी जो नहीं ऐसा हो, ए और बी ब्रैकेट जरूरी नहीं है ये हो, ये भी हो सकता है ए और बी, तो उस केस में जो बी होगा वो हमेशा ग्रेटर होगा ए से, ठीक है, बी होगा वो हमेशा होगा ग्रेटर ए से, मतलब ए जो है वो पहला वाला जो होगा वो इधर ही लेफ्ट साइड में आएगा। इसको समझते हैं। तो देखिए एक हम लोग बोलते हैं क्लोज्ड इंटरवल। क्या बोला जाता है? क्लोज इंटरवल। इंटरवल है, इंटरवल का एक टाइप होता है क्लोज इंटरवल। क्लोज इंटरवल का मतलब क्या है? क्लोज इंटरवल का मतलब है कि रियल नंबर पे उसको दिखाया जाएगा तो जो बॉर्डर है इसका, बॉर्डर क्या है, मतलब लास्ट नंबर, फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर, शुरू जहाँ से हो रहा है और खत्म जहाँ से हो रहा है, वो दोनों इंक्लूडेड होगा। मतलब क्या है? मतलब है कि बोथ इंड, जो दोनों इंड है, अभी इंड क्या है, इंड मतलब एक शुरू होने वाला और एक लास्ट होने वाला, तो बोथ स्टार्टिंग और एंडिंग जो नंबर होता है रियल नंबर वो इंक्लूडेड रहता है। कहने का क्या मतलब है? तो कहने का मतलब है मान लीजिए हमारे पास है टू और थ्री, टू और थ्री के बीच में हमको रियल नंबर दिखाना है, ठीक। अब टू और थ्री रियल नंबर में अगर हम बोले रियल नंबर में तो ऐसे दिखा देंगे, यहाँ अगर टू है, यहाँ अगर थ्री है, ऑफकोर्स इससे पहले वन होगा, जीरो भी होगा, माइनस वन भी होगा, और यहाँ एक चीज़ ऐसे करते करते कहाँ तक हम लोग जाएंगे, माइनस इन्फिनिटी तक, ऐसे इधर करते करते कहाँ तक जाएंगे, चार पाँच करते करते प्लस इन्फिनिटी तक। तो वन और टू, तो देखिए सॉरी हम लोग टू और थ्री का बात करते हैं, टू और थ्री, तो टू और थ्री हो सकता है कि इस इंटरवल में किसी किसी इंटरवल में हो भी, जैसे आप लोग डाटा हैंडलिंग में पढ़े हैं, कभी कभी एक होता है इंक्लूसिव, एक होता है एक्सक्लूसिव, तो यहाँ जो हम लोग ये पढ़ रहे हैं इंक्लूसिव, यहाँ पे टू और थ्री दोनों शामिल होगा, तो हम लोग इसको ऐसे दिखाएंगे कि टू भी है और थ्री भी है, और ऑफकोर्स इस टू थ्री के बीच में जो है वो तो है ही, टू भी और थ्री भी है। तो फर्स्ट जो स्टार्टिंग पॉइंट है और एंडिंग पॉइंट है दोनों इंक्लूडेड रहता है। इसको हम लोग वर्ड में कैसे डालेंगे, ऐसे डालेंगे कि मान लीजिए ए और बी दो नंबर है और टू गिवन रियल नंबर, ठीक है, रियल नंबर, और इसका मैंने कंडीशन आपको बता ही दिया है कि बी जो है वो हमेशा बड़ा होगा ए से हर केस में। तो सारे real number then all real number, और उस रियल नंबर को हम अगर एक्स से दिखाए, ठीक है, तो सारे रियल नंबर एक्स किस तरह से, सच that कि वो जो एक्स है वो किसके बीच में आ रहा है, ए और बी के बीच में, देख रहे हैं, और ए बी के साथ अभी ना इक्वलिटी का साइन लगा हुआ है, मतलब एक्स जो है वो स्मॉलर होना चाहिए किससे? लास्ट पॉइंट से, ठीक है। स्मॉलर या इक्वल भी होना चाहिए, यानी जो हमारा ये आएगा यहाँ से टू और थ्री के बीच में two point one, two point two, two point three, यहाँ तक कि two point nine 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 तक भी जाएगा और थ्री भी आएगा। कब? जब ये क्लोज्ड इंटरवल का हम लोग बात करें तो इसको ग्राफ पे ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। इसको वर्ड में ऐसे लिख देंगे, अगर सेट में लिखना है तो इसको सेट में कैसे लिखेंगे, तो सेट में लिखेंगे कि अगर कोई सेट है तो उसमें सारा एक्स जो बिलोंग करेगा रियल नंबर से सच दैट, ठीक है, किस तरह से, सच दैट ये इंटरवल आएगा ए से लेकर बी तक। और यहाँ आप एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, क्या चीज़, ये इक्वल साइन होगा। किसी किसी में इक्वल साइन नहीं भी होगा क्या? हाँ बात करते हैं ना, उसका इक्वल साइन नहीं भी हो सकता। और इसको हम लोग वैसे कैसे दिखाएंगे, मतलब एज अ सिंपली अगर हमको दिखाना हो, हमेशा बार बार तो हम लोग नंबर लाइन पे दिखाएंगे ना, तो इसको आप ऐसे दिखाएंगे कि ए है और बी है और इसमें ऐसे क्लोज ब्रैकेट, जो बिग ब्रैकेट होता है स्क्वायर ब्रैकेट, उसको दोनों तरफ से लगा देंगे, ठीक है। तो ये रिप्रेजेंटेशन है किसका, क्लोज इंटरवल का। अब चलिए क्लोज इंटरवल अगर आप समझ गए तो और सब खुद ब खुद समझ जाएंगे। सेकंड जो है वो है open intervals. अब open intervals नाम से ही लग रहा है कि ओपन है, मतलब दोनों तरफ से खुला हुआ है, ठीक। दोनों तरफ से खुला हुआ है, इसका क्या मतलब है, मतलब है ना ही पहला वाला टर्म ना ही लास्ट वाला टर्म इंक्लूडेड होगा। मतलब इसमें जैसे ये दोनों इंक्लूडेड थे, ठीक है, ये जो हमारा सेट है टू और थ्री के बीच में बहुत सारा सेट होगा ना, आपको सेट का ही बात करें तो आपको बड़ा चीज़ लेना नहीं है, सब सेट का बात करें ना, सब सेट क्या होता है, सेट ही ना। तो इस सब में सारा सेट इंक्लूडिंग टू और थ्री था, पर अभी जो हम लोग open intervals का बात कर रहे हैं यहाँ पे इंक्लूडेड नहीं रहता है, कौन, फर्स्ट और लास्ट टर्म। तो ये open intervals को कैसे डिफाइन करेंगे, तो इसको करेंगे कि अगर ए और बी रियल नंबर है, are to real number, दो रियल नंबर है, तब सारे real number, then set of all real number, यहाँ भी अगर सेट चुन गया सेट लगा लीजिए, set of all real number, सारे रियल नंबर इसी बीच में between A and B, between A and B excluding A और बी, मतलब ए और बी को नहीं रखना है, एक्सक्लूडिंग ए एंड बी। और ये, ये चीज़ आप नहीं लिखना चाहते तो कैसे इसको लिखेंगे, आप इसको ऐसे लिखेंगे, एक्स वो नंबर होगा जो ए और बी के बीच में होगा, ठीक है, बी से छोटा होगा ऑफकोर्स और ए से बड़ा होगा, मतलब टू और थ्री है, ठीक है, और टू और थ्री में टू भी नहीं होगा थ्री भी नहीं होगा, टू और थ्री के बीच वाला होगा, ठीक है। अलग अलग तरह से कर सकते हैं ना, एक में टू और थ्री दोनों था, इसमें टू और थ्री था। इसको कैसे दिखाएंगे, तो इसको हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट का नहीं यूज करेंगे, इसमें हम लोग जो स्मॉल ब्रैकेट होता है उसका यूज करेंगे, जिसको आप पेरेंथेसिस बोलते हैं, इसका यूज करेंगे। टू थ्री दिखाएगा ये, ये ओपन है, दोनों तरफ से ओपन है। या किसी किसी बुक में आपको इसको ऐसे दिखेगा कि जो स्क्वायर ब्रैकेट है वो उल्टा कर दिया रहेगा, टू थ्री कॉमा और ऐसे। अगेन ये इंटरवल लिखा हुआ है, इंटरवल में कर्ली ब्रेसेस यूज नहीं होता है। इसको ग्राफ पे कैसे दिखाएंगे, तो सेम चीज़ है, ठीक है। आप नंबर लाइन बना लीजिए, इधर माइनस इन्फिनिटी, इधर प्लस इन्फिनिटी, एक जगह जीरो दे दीजिए, इधर माइनस वन माइनस टू जितना लिखना है लिख दीजिए, यहाँ वन टू थ्री लिखना है लिख दीजिए, और यहाँ वन टू और थ्री में याद रखना है कि यहाँ ओपन होगा, ठीक है, ये दोनों खुला होगा, ठीक, इस बीच में रहेगा, लेकिन वन और टू और थ्री पे कुछ नहीं है, टू और थ्री पे कुछ नहीं, तो ये ओपन। अब है सेमी ओपन और सेमी क्लोज्ड इंटरवल, ठीक है, सेमी ओपन या सेमी क्लोज्ड दोनों में से कुछ बोल सकते हैं। सेमी ओपन एंड या और सेमी क्लोज्ड। अब इसमें भी दो आता है, ठीक है। अब देखिए दो, हम लोग दो नंबर का बात कर रहे हैं, तो एक केस तो हम लोग पढ़े कि ए और बी है तो ए बी बोथ इंक्लूडेड होगा, ठीक है, ए और बी बोथ, और इसको हम ऐसे दिखाते हैं, both starting and ending point is included, starting and ending point is included. और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, रियल लाइन पे रिप्रेजेंटेशन भी हम लोग देख चुके हैं, एनी पॉइंट इज इंक्लूडेड, यानी इसमें रहता है इस सेट में, ठीक है। तो ये जो कहा जाता है ये कहा जाता है क्लोज्ड इंटरवल। एक देखें इसे जस्ट ऊपर, जिसको ऐसे दिखाते हैं पैरेंथेसिस में कि ending and starting point are not included, ending and starting point are not included या एक्सक्लूडेड लिख सकते हैं, आर नॉट इंक्लूडेड, इंक्लूड नहीं किया जा सकता, ठीक है। और इस केस में जो है ये कहा जाता है ओपन इंटरवल, क्या कहा जाता है, ओपन इंटरवल, ठीक। अब तीसरा केस क्या हो सकता है, तीसरा केस हो सकता है इस तरह का। अब ये क्या है, इसमें देखिए आप थोड़ा सा अगर इस दोनों का सिंबल को पहुंच-, पहचान गए तो ये भी पहचान जाएगा। इसमें यह कहना चाह रहा है इधर लगा हुआ है ना ये बंद वाला, बंद वाला लगता है, इसका क्या मतलब है, ये बंद वाला बड़ा वाला लगता है, मतलब ये शामिल किया हुआ है, मतलब यहाँ ए शामिल होगा बी शामिल नहीं होगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पे जो है स्टार्टिंग पॉइंट इज इंक्लूडेड, जहाँ से शुरू हो रहा है सेट, जैसे टू से शुरू हो रहा है तो टू इंक्लूडेड है, लेकिन थ्री इंक्लूडेड नहीं है, क्योंकि थ्री पे कैसा लगा हुआ है, पैरेंथेसिस स्मॉल ब्रैकेट लगा हुआ है। Starting point is included but ending point is not, लेकिन एंडिंग पॉइंट जो है वो नहीं इंक्लूडेड है। अब चलिए फोर्थ नंबर पे आते हैं। अब लास्ट एक ही कंडीशन बचता है, ठीक है। और इसको कैसे दिखाएंगे, इसको अब बात ही कर ही लेते हैं। तो इसको देखिए, यह लिखेंगे एक्स होगा हमारे पास, जहाँ पे ए इंक्लूडेड होगा, यानी ए, ठीक है, तो एक्स बड़ा होगा और इक्वल भी होगा ए का, तभी ना ए इंक्लूडेड होगा जब इक्वल होगा, और ये बी ऐसे। और इसको ग्राफ पे कैसे दिखाएंगे, तो फर्स्ट पॉइंट जो स्टार्टिंग पॉइंट इंक्लूडेड होगा ना, तो माइनस इन्फिनिटी है, ये प्लस इन्फिनिटी है। यहाँ पे चलिए नंबर से ही दिखाते हैं, आपको आसान रहेगा। माइनस वन, यहाँ वन टू थ्री, तो यहाँ देखिए टू तो इंक्लूडेड है ना, अगर मैं बात कर रहा हूँ टू और थ्री का, तो टू और थ्री का, तो टू तो इंक्लूडेड है, थ्री नहीं इंक्लूडेड है, तो टू पे हम लोग ऐसे डार्क बना देंगे और थ्री पे राउंड बना देंगे, टू और थ्री, ये दिखाएगा टू और थ्री के बीच में कि टू को इंक्लूड करते हुए ये कहाँ तक जा रहा है, थ्री पे, लेकिन थ्री नहीं है। और फोर्थ कंडीशन क्या हो सकता है, यही है सेमी ओपन या सेमी क्लोज। तो ये पहला है सेमी ओपन और सेमी क्लोज का। फोर्थ कंडीशन क्या है, फोर्थ कंडीशन इसका है, मान लीजिए ए है बी है, अब इस बार बी इंक्लूडेड है तो बी में स्क्वायर ब्रैकेट लगा दिया और ए ओपन है, ठीक है। तो ये किसका हो गया, ये भी सेमी ओपन और सेमी क्लोज का है। कैसे हम लोग लिखेंगे, तो इसमें लिखेंगे only ending point is included, सिर्फ एंडिंग पॉइंट जो है वो इंक्लूडेड है, ठीक, एंडिंग पॉइंट इंक्लूडेड है।
और कैसे बोल सकते हैं? ठीक है, ऐसे बोल सकते हैं कि इसको लिखेंगे कैसे? इन टर्म्स ऑफ़ ये। तो इन टर्म्स में हम लिख सकते हैं कि ए इंक्लूडेड नहीं होगा तो एक्स जो होगा वो ऐसे छोटा ही होगा इक्वल नहीं होगा, ठीक है। लेकिन बी के से जो एक्स जो है बी से बड़ा भी हो सकता है और इक्वल भी हो सकता है, ठीक। तो ये हो गया किसका? फोर टाइप्स का। ये भी क्या है? सेमी ओपन और सेमी क्लोज ही है। अब हम लोग इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं, या आप बोले रियल नंबर पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो सिंपली आप एक ग्राफ बनाएँगे तो वही कंडीशन रहेगा। हम लोग इसका माइनस इन्फिनिटी इन्फिनिटी, यहाँ zero, minus one, minus two, यहाँ अगर वन टू थ्री, ये भी कुछ हो सकता है। हम लोग बार बार टू थ्री ले रहे हैं तो चलिए टू थ्री लेते हैं। यहाँ पे टू ऐसे लिखा हुआ मतलब टू इंक्लूडेड नहीं है। थ्री पे स्क्वायर ब्रैकेट लगा हुआ मतलब थ्री इंक्लूडेड होगा, तो थ्री पे हम लोग क्या कर देंगे, डार्क, टू पे राउंड रहने देंगे। ये रिप्रेजेंटेशन हो गया। लिखेंगे कैसे, लिख दिया मैंने, ठीक है, कि इसको ऐसे करेंगे सब में। इसको अगर आपको लिखने में दिक्कत हो रहा है तो कैसे हम लोग लिखेंगे, वैसे जो ऊपर में यहाँ मैंने लिख दिया हुआ है, देखिए इसी तरह से कि सेट ऑफ ऑल एक्स जो बिलोंग करेगा किससे, रियल नंबर से, किस तरह से कि वो एक्स अगर क्लोज इंटरवल है तो ए और बी दोनों इंक्लूडेड होगा, तो दोनों में इक्वल का साइन लगा हुआ है, ठीक। नहीं इंक्लूडेड है तो ऐसे, ठीक, नहीं इंक्लूडेड है तो इक्वल का साइन नहीं लगेगा। तो इसको अगर आप लिखना चाहें तो इसको सेट होगा ए सारे एक्स का जो बिलोंग कर रहा है रियल नंबर से। आप रोज set-builder फॉर्म देखे ही हैं, तो जिसमें जो हमारा होने वाला एक्स वो कैसा होगा, इस तरह का। हाँ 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 ओपन है ना, तो ओपन में नहीं होगा ये सेमी ओपन और सेमी क्लोज में। तो इसको लिखना चाह रहे हैं तो set of all A, set of all x belonging to real number such that कैसा होने वाला है कि हमारा जो ए है वो यहाँ इंक्लूडेड है, ए बिलोंग कर रहा है, लेकिन बी लास्ट पोर्शन नहीं बिलोंग कर रहा है। इसमें अगर करना चाहें तो वैसा ही सेट ऑफ ऑल एक्स जो बिलोंग कर रहा है रियल नंबर से सच that जो ए है वो इंक्लूडेड तो नहीं है, लेकिन बी इंक्लूडेड है। अब एट लास्ट हम लोगों के पास आता है एक लेंथ ऑफ इंटरवल, इंटरवल का लेंथ। और यहाँ पे आपको समझना होगा कि ओपन और क्लोज में जो डिफरेंस है, ठीक है, वो चीज़ समझ में आ जाएगा कि, और जो दोनों का डिफरेंस निकालते हैं फर्स्ट टर्म लास्ट टर्म का उसका। तो चलिए हम लोग निकालते हैं लेंथ ऑफ इंटरवल और कुछ क्वेश्चन उसके बाद कर लेंगे जिससे और कंसेप्ट क्लियर हो जाए। तो चलिए अब बात करते हैं लेंथ ऑफ इंटरवल का। अब सिंपली बात है, कोई इंटरवल है हमारे पास अगर ए और बी, अब ए भी कोई भी हो सकता है, ये रहा क्लोज्ड, ये रहा ओपन, और ये दोनों हो गया सेमी ओपन या सेमी क्लोज्ड, ठीक है। तो इंटरवल लेंथ जो है, लेंथ सिंपली मीन्स क्या कि बी माइनस ए, कोई भी इंटरवल है उसमें से आप लास्ट में से फर्स्ट को घटा दीजिए, मतलब एंडिंग में से जो फर्स्ट टर्म है उसको घटा दीजिए, उसी वही हमको क्या दे देगा, ठीक है, लेंथ ऑफ इंटरवल। वो कोई भी हो, उसमें आपको ये नहीं करना कि अरे ये तो क्लोज इंटरवल है, इसमें बी और ए इंक्लूडेड होगा, इसमें ओपन है तो नहीं इंक्लूडेड होगा, कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। सेम दोनों में सब में जो लेंथ होता है वो सारे इंटरवल का सेम होता है, भले ही सबका डिफिनेशन अलग हो, रिप्रेजेंटेशन अलग हो, ठीक है, लेकिन जो लेंथ है वो सेम होता है। तो लेंथ को डिफाइन कैसे करेंगे, तो लेंथ सिंपली मीन्स ये दिखाता है इट इज़ अ नंबर, ये सिर्फ एक नंबर है जो दिखाता है क्या, डिफरेंस ऑफ एंड पॉइंट, ठीक है, डिफरेंस ऑफ एंड पॉइंट। तो length of interval is a number, आप ऐसे एक्सप्लेन करेंगे कि length of interval is a number that show difference between, जो दिखाता है क्या, difference between starting and end point, difference between starting and end point, कोई भी इंटरवल में, ओपन हो, क्लोज हो, सेमी ओपन सेमी क्लोज हो, कुछ हो, starting and ending ending point. हाँ, और लेंथ कैसे निकालेंगे, तो मैंने ऊपर में लिख दिया है, लेंथ ऑफ इंटरवल जो होता है वो होता है बी माइनस ए। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, कि जो लास्ट है, अब यहाँ ब्रैकेट का मतलब समझिएगा नहीं क्लोज है, ये कुछ लेंथ दिखा रहा है सिर्फ। यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखना है कि जो हम लोग बार बार लिख रहे थे कि हमारा जो सेकेंड जो है एंडिंग पॉइंट है वो हमेशा ग्रेटर रहता है किससे, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट से। टू थ्री लिखे थे तो थ्री था एंडिंग पॉइंट, तो हमेशा लार्जर ही रहेगा, ए बी में बी हमेशा लार्जर ही रहेगा, क्योंकि लेंथ निगेटिव होता नहीं है। आप इससे रीजन भी खोज सकते हैं क्यों हमेशा बड़ा रहेगा। अब कुछ क्वेश्चन है वो क्वेश्चन कर लेते हैं, जिससे हमारा पूरा जो कॉन्सेप्ट है रिप्रेजेंटेशन लेंथ सब कुछ निकाल लेंगे और आसानी से सब कुछ कर लेंगे। तो चलिए मैं क्वेश्चन लिखता हूँ, उसके बाद हम लोग करते हैं। मैंने चारों तरह का एक एक क्वेश्चन ले लिया है और आपको लिखना है क्या है, इंटरवल में लिख देना है, उसको रिप्रेजेंट कर देना है और लेंथ भी निकालना है। तो इंटरवल में लिखने के लिए मैंने आपको बताया ही था, इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे, मान लीजिए कुछ है तो इसको ध्यान देख रहे हैं आप, ओपन है, ओपन मतलब ए और बी जो यानी फर्स्ट या लास्ट जो है वो इंक्लूडेड नहीं होगा। अभी आपको दिख रहा है ना, ये हर केस में आप देख लीजिए, जिसमें देखना है आपको जो सेकंड टर्म है वो ज़्यादा बड़ा है, बड़ा है किससे, फर्स्ट टर्म से, zero is greater than minus seven. तो इसको ऐसे लिखेंगे क्या चीज़, set of all x such that x belong to R, या सीधा एक्स बिलोंग टू आर लिख सकते हैं, एक्स बिलोंग टू आर। और कैसे लिखेंगे कि फर्स्ट टर्म जो ए लिखे थे तो वो है अभी माइनस सेवन, वो और इंक्लूडेड नहीं है, तो यहाँ पे सिर्फ किस चीज़ का स्मॉलर देन का साइन लगाएँगे, ठीक, एक्स ग्रेटर है और सेवन स्मॉलर होगा माइनस सेवन, और हो गया ये टेन, ठीक है, यही इसका रिप्रेजेंटेशन हो गया। लेंथ कैसे निकलता है, length simply means B minus A, क्या होता है B minus A, B minus A यानी जीरो माइनस माइनस सेवन, जो क्या हो जाएगा जीरो प्लस सेवन। हाँ जो है वही चीज़ आपको लिखना है, ऐसा नहीं कि इसमें से सेवन नंबर उठा के ले आएंगे, ऐसा नहीं है। तो ये सेवन हो गया। सिक्स ट्वेल्व कैसे दिखाएंगे, यहाँ आपको कैसे दिख रहा है, तो पहला चीज़ क्लोज इंटरवल है, ये कैसा इंटरवल था, नाम भी open intervals, ये कैसा है सेकंड वाला, सेकंड वाला आपको क्लोज इंटरवल दिख रहा है। तो इसमें कैसे करेंगे, सेम चीज़, same x such that x belong to R, और यहाँ पे आई लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पे सिक्स भी इंक्लूडेड है, तो x greater than equal to और ट्वेल्व भी इंक्लूडेड है। ये हो गया। लेंथ कैसे निकल जाएगा, length again B minus A यानी ट्वेल्व माइनस सिक्स, तो ये हो गया सिक्स। तो देख रहे हैं कोई अंतर नहीं है, ऐसे लेंथ निकालना है ऐसे आपको सिर्फ माइनस करना है। थर्ड क्वेश्चन, वैसे यहाँ कैसा है, सेमी ओपन है, ये सेमी क्लोज है, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, x such that x belong to R, और यहाँ आपको ध्यान देना है, ध्यान देना है, इस दोनों में बच्चे कंफ्यूज होते हैं, यहाँ पे ये इंक्लूडेड नहीं है, स्क्वायर ब्रैकेट मतलब क्लोज है, मतलब इंक्लूडेड है, जैसे यहाँ था, तो यहाँ पे यानी बारह तो होगा, ट्वेल्व तो होगा इंक्लूडेड, लेकिन सिक्स इंक्लूडेड नहीं होगा। तो आप कैसे लिखेंगे, सिंपली और सॉरी सिक्स है तो सिक्स है और सिक्स इंक्लूडेड नहीं है, ओके, यानी इक्वल का साइन नहीं आएगा और ट्वेल्व में आएगा, ट्वेल्व में आएगा। तो हो गया। लेंथ अगेन इसका कैसा निकलेगा, सिक्स ही निकलेगा, ठीक है, ट्वेल्व माइनस सिक्स, इसीलिए मैंने दोनों में सेम ही लिया हुआ है, जिससे आपको अंतर पता चल जाए, आप कंफ्यूज ना हो। और लास्ट है तो सेम चीज़ हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे एक्स बिलोंगिंग टू आर, और यहाँ पे माइनस बीस इंक्लूडेड है, माइनस ट्वेंटी इंक्लूडेड है, इसलिए ना यहाँ स्क्वायर ब्रैकेट बिग ब्रैकेट लिखा हुआ है, तो minus twenty is included, so equal to also देना है और उसके साथ साथ थ्री, लेकिन थ्री इंक्लूडेड नहीं है इसलिए मैंने इक्वल का साइन नहीं दिया। इसका लेंथ कितना हो जाएगा, तो लेंथ होता है बी माइनस ए, यानी थ्री माइनस माइनस ट्वेंटी, जो कि हो जाएगा three minus minus plus plus twenty, जो कि हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। तो चलिए लेंथ ऑफ निकालना भी हम लोग सीख गए, क्या होता है इंटरवल इसके बारे में अच्छे से सीख लिए, कुछ क्वेश्चंस भी कर लिए, चारों तरह का इंटरवल जो होता है उसके बारे में समझ गए। फाइनली हम लोग इसको समझ गए, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी समझ गए कि अगर क्लोज्ड है तो क्लोज में दोनों में डार्क बना देते हैं, लेकिन ओपन है तो राउंड छोड़ देते हैं। अगर सेमी ओपन सेमी क्लोज है तो जहाँ ओपन है उधर ओपन रहने दीजिए, जिधर क्लोज है उधर डार्क कर दीजिए। तो बस यही था इसमें। अब नेक्स्ट लेक्चर में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग पढ़ने वाले हैं जो कि वेन डायग्राम, और वो रियली में बहुत इंपॉर्टेंट है set theory या किसी भी रिलेशन फंक्शन को समझने के लिए, आगे कोई भी फंक्शन समझने के लिए। ऑफकोर्स ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे जब आप फंक्शन पढ़ेंगे खासकर ट्वेल्थ में बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। पर Venn diagram is also very important, set theory को समझने का जो स्पिरिट है वो वहीं से आता है। चलिए देखते रहिए। All the best, thanks for watching.